Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. तो आज का जो कंसेप्ट वाला वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे ऑप्शनली कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। सारी कहानी मैं आपको बताऊंगा कि क्यों news में था, कहाँ से आया है, क्या होता है। इकोनॉमी का बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और अगर क्वेश्चन पूछ लिया यूपीएससी ने तो वो दिन दूर नहीं जब आप लोग इस क्वेश्चन को पूरी तरीके से सॉल्व करोगे अगर आपने ये वीडियो देखा है। तो welcome to the Exams Made Simple. Content अगर आपको हमारा पसंद आता है तो लाइक ज़रूर, एक सिंपल सा लाइक आप ज़रूर कर सकते हैं अपनी तरफ से, तो वो मुझे लगता है कि डिजर्व भी करता है कंटेंट और आप लोग करेंगे भी, तो प्लीज़ do that. और जिनको हमारे साथ जुड़ना है फॉर सीरीज कोर्सेज या 2023 का यूपीएससी का पूरा कोर्स हमने स्टार्ट कर रहे हैं, 6 जुलाई से क्लासेस है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट में लिंक है, आप वहां से जा सकते हैं। सबसे पहली बात ऑप्शनली कन्वर्टिबल कन्वर्टिबल डिबेंचर्स की तो बाद में आएगी। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्यों news में है। भाई आपके दिमाग में ये सवाल तो आना चाहिए ना कि क्यों जानना है आपको इसके बारे में। तो news में इसलिए क्योंकि आज ही सेबी ने इम्पोज की है पेनल्टी लगभग 12 करोड़ रुपए की सहारा ग्रुप के फर्म्स, जो कि सहारा कम्युनिटी सर्विसेज कॉर्पोरेशन है और सहारा हाउसिंग इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन है, ठीक है ना। तो सुब्रतो राय सहारा आप सबको नाम पता होगा। इन सब के ऊपर एक पेनल्टी लगाई है सेबी ने, 12 करोड़ की लगभग पेनल्टी है, क्योंकि उन्होंने ऑप्शनली फुल्ली कन्वर्टिबल डिबेंचर्स जो हैं वो 2008 से 9 के बीच में उन्होंने रिलीज किए थे, ठीक है ना। Optionally fully convertible debentures launch किए थे। क्यों हुआ पनिशमेंट, क्या हुआ वो मैं आपको बता दूंगा कि क्या गलती उनसे हो गई थी, लेकिन अभी आप ये समझ के रखिए कि 2008-9 में सहारा ग्रुप ने कुछ डिबेंचर्स लॉन्च किए थे जो कि ऑप्शनली फुल्ली कन्वर्टिबल डिबेंचर्स थे, और इसके लिए कुछ उसमें कुछ अनियमितताएं थी, कुछ उसमें मिसहैपनिंग्स थी, जिन कारण से उनको पेनल्टी और फाइन लगाया गया था। सुब्रतो राय सहारा तो जेल भी गए, आपको सबको पता है ये सारी चीज़ है ना। तो अब हम बात कर लेते हैं डिबेंचर सबसे पहले होता क्या है। तो डिबेंचर एक तरह का बॉन्ड होता है। देखो बॉन्ड क्या होता है, पहले तो दिमाग में ये भी सवाल आ सकता है कि बॉन्ड ही बताओ क्या होता है। तो कुल मिलाकर के बॉन्ड तो आपको पता है कि मुझे सपोज करो एक कंपनी स्टार्ट करनी है और मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं नहीं, तो मैं क्या करूंगा कि एक बॉन्ड इशू कर दूं। अगर मैं एक बॉन्ड इशू कर दूं, सपोज करो मैं बोलूं कि भाई मुझे जो जो व्यक्ति पाँच लाख रुपए देगा एक साल के लिए, उसको मैं पाँच लाख पचास हज़ार रुपये रिटर्न करूंगा तीन सालों के बाद, ठीक है ना। तो मतलब मैंने पचास हज़ार उसमें प्रॉफिट जोड़ दिया, इंटरेस्ट जोड़ दिया, और मैंने कहा कि भाई मैं तीन सालों के बाद आपको पाँच लाख पचास हज़ार रिटर्न कर दूंगा, ठीक है ना। तो ये तो हो गया आपका बॉन्ड। बॉन्ड भी एक डेट इंस्ट्रूमेंट है, मतलब आप उधारी लेते हो बॉन्ड से, you take debt via bonds also and you take debt via debentures also. तो डिबेंचर से भी आप बॉन्ड डेट ले रहे हो और बॉन्ड से भी डेट ले रहे हो, लेकिन दोनों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है और वो बहुत सब कुछ क्रिएट करता है। बॉन्ड के केस में आपके पास कुछ कोलैटरल रहता है। कोलैटरल इन द सेंस आपको वहां पे जैसे वो नोट देना पड़ता है, बॉन्ड के पेपर्स देने पड़ते हैं, उसके एवज में आपको कुछ देना पड़ता है कोलैटरल। एंड यहाँ पे जो डिबेंचर्स होते हैं, debentures unsecured by collateral, they are not secured by debentures collateral. वो credit worthiness, credit worthiness and reputation of the issuer के ऊपर होते हैं, ठीक है ना। उसमें कोई भी आपका आ, कहना चाहिए कोलैटरल नहीं होता, उसमें क्रेडिट वर्दीनेस और रेप्यूटेशन होती है किसकी, जो इशूअर है उसकी, ठीक है ना।
दूसरा जो बड़ा डिफरेंस है इसके बारे में वो आपको याद रखना है कि जो बॉन्ड है, मतलब अभी मैं आपको डिफरेंस अच्छे से डिटेल में बताऊंगा, लेकिन आप समझिए कि डिबेंचर्स जो है ज्यादातर वो प्राइवेट कंपनीज निकालते हैं। डिबेंचर्स कौन निकालते हैं? प्राइवेट कंपनीज निकालते हैं, उन्हीं को डिबेंचर्स कहा जाता है। अगर गवर्नमेंट निकालेगी तो गवर्नमेंट बॉन्ड या गवर्नमेंट सिक्योरिटी हम उसको बोलते हैं, तो गवर्नमेंट बॉन्ड गवर्नमेंट सिक्योरिटी बोलते हैं, गवर्नमेंट डिबेंचर नहीं बोलते। प्राइवेट कंपनीज जब निकालते हैं तो उसको हम डिबेंचर बोलते हैं। अच्छा, ये सारा जो डिबेंचर का हिसाब किताब है या पूरा डॉक्यूमेंटेशन है, उसको जो रखने का तरीका है वो तरीका क्या है? वो तरीका है एक legal binding contract between the bond issuer and holder. Issuer and holder के बीच में एक प्रॉपर एग्रीमेंट होता है और उस एग्रीमेंट को इंडेंचर बोलते हैं। उस एग्रीमेंट को क्या बोलते हैं? इंडेंचर बोलते हैं। तो जैसा बॉन्ड में होता है वैसा ही डिबेंचर के केस में भी इंडेंचर बनाया जाता है, जिसमें कि दोनों की प्रॉपर एक कॉन्ट्रैक्ट बनता है, सारी चीजें होती हैं, ठीक है ना। अब मेन मुद्दे पर आते हैं। मेन मुद्दा क्या है? Optionally Fully Convertible Debentures क्या होते हैं? तो Optionally Fully Convertible Debentures ऐसे डेट सिक्योरिटीज हैं जहां पे एक इशूअर रेज करता है कैपिटल। मैंने आपको बताया कि ये भी डेट इंस्ट्रूमेंट है, मतलब पैसा रेज करने का, उधारी लेने का ही इंस्ट्रूमेंट है, तो यहां पर वो करता है। लेकिन डिबेंचर्स के केस में जो इशूअर होता है वो इन्वेस्टर को इंटरेस्ट पे करता है टिल मैच्योरिटी, मतलब मैच्योरिटी होने तक इंटरेस्ट पे करता रहता है। मैच्योरिटी नहीं जब तक होती तब तक वो इंटरेस्ट पे करता रहता है, ठीक है ना। डिबेंचर्स के केस में वो इंटरेस्ट पे करता रहता है। दूसरा मैंने आपको बताया कि ये प्राइवेट संस्थाएं निकालती हैं डिबेंचर्स जो हो गए, ये भी डेट इंस्ट्रूमेंट ही है, बहुत सिंपल सी चीजें हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे आपको कन्वर्टिबल डिबेंचर्स दिख रहा होगा। देखो क्या होता है, मैं आपको बहुत अच्छा एक एग्जांपल देता हूँ। Let me tell you an example. Suppose करो मुझे कंपनी स्टार्ट करनी है एक्स वाई जेड करके, एक्स वाई जेड कंपनी मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। अब इस एक्स वाई जेड कंपनी पांच लाख में स्टार्ट होगी। सपोज करो ये एक्स वाई जेड कंपनी पांच लाख में स्टार्ट होगी। Suppose this company will start in five lakh rupees. I have three lakh rupees with me, I need additional, I have two point five lakh rupees, I need additional two point five lakh rupees. तो सपोज करो मेरे पास ढाई लाख रुपए हैं, एडिशनल ढाई लाख रुपए मुझे किसी और से चाहिए। अब सपोज करो आप आए मेरे पास, आपने कहा कि ठीक है भाई आ, मैं आपको ढाई लाख रुपए देता हूं, आप मुझे चार साल में रिटर्न कर देना, ठीक है, आप एक डिबेंचर निकाल दो। आ, तो आप, मैं कहूंगा ठीक है, I will issue a debenture contract और आप मुझे ढाई लाख रुपए दो, मैं आपको चार सालों के बाद दे दूंगा। अब जो डिबेंचर है वो दो तरीके का होता है, एक होता है फुल्ली कन्वर्टिबल डिबेंचर, एक होता है आपका नॉन कन्वर्टिबल डिबेंचर। तो जो फुल्ली कन्वर्टिबल डिबेंचर है, सपोज करो आपके, आपने मुझे ढाई लाख रुपए दिए, अब आपका बीच में ये मन कर गया मैच्योरिटी से पहले कि यार मैं ढाई लाख रुपए के तीन लाख रुपए नहीं दूंगा, इसकी कंपनी हो सकता है अच्छी चल जाए, इसलिए मैं क्या करता हूँ इससे पचास परसेंट इक्विटी ले लेता हूँ। मेरी कंपनी की पचास परसेंट की इक्विटी आपने ले ली है ना, क्योंकि आपने मेरी कंपनी स्टैब्लिश करने के लिए फिफ्टी परसेंट रुपीज दिए थे। भाई मेरे को पांच लाख की जरूरत थी, मेरे पास ढाई लाख रुपए थे, आपने मुझे ढाई लाख और दे दिए, मतलब आपने मुझे फिफ्टी परसेंट दे दिया था। तो आप अब क्या डिमांड कर सकते हैं कि भाई एक काम करो, मुझे पचास लाख, ये ढाई लाख के आप चार लाख मत दो या तीन लाख मत दो, आप मुझे क्या करो 50% इक्विटी दे दो, तो कल को आपकी कंपनी चाहे लॉस में हो चाहे प्रॉफिट में हो, फिर मैं इक्विटी पे डील करूंगा, है ना। तो ये जो कन्वर्टिबल डिबेंचर्स होते हैं इसमें आपकी जो डेट अमाउंट है उसको आप इक्विटी में कन्वर्ट कर सकते हो, यानी कि शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हो, है ना। और दूसरी चीज जो नॉन कन्वर्टिबल है उसमें आप नहीं कर सकते, ठीक है ना। अब अगर आपसे कोई बॉन्ड या डिबेंचर्स में डिफरेंस पूछे तो सबसे बड़ा डिफरेंस तो इशूअर में है कि बॉन्ड इशू करता है union government, state government, PSU, इन सब की चीज़ों को बॉन्ड बोलते हैं। और वही चीज़ जब प्राइवेट कंपनीज इशू करती हैं तो उनको हम डिबेंचर्स बोलते हैं, what we call them debentures, ठीक है ना। बॉन्ड्स के मैंने आपको बताया डेट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स है जिनमें लार्ज कॉर्पोरेशंस ये करते हैं, लेकिन they are backed up by collateral और फिजिकल एसेट्स। तो लेकिन बॉन्ड्स के केस में कोलैटरल या फिजिकल एसेट्स लगता है और ये बॉन्ड इशू करते हैं, बॉन्ड कॉर्पोरेशंस भी इशू कर सकते हैं, गवर्नमेंट एजेंसीज भी इशू कर सकती हैं। डिबेंचर्स लेकिन जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो प्राइवेट कंपनीज के द्वारा इशू होते हैं, डिबेंचर्स प्राइवेट कंपनीज के द्वारा इशू होते हैं, ठीक है ना। Owner of a bond is known as bond holder और owner of a debenture is called debenture holder, ठीक है ना। बॉन्ड्स को सिक्योर करते हैं हम कोलैटरल से, लेकिन डिबेंचर्स को हम कोलैटरल से नहीं करते हैं। ये क्रेडिट वर्दीनेस और रेपुटेशन पे बेस्ड होते हैं। टेन्योर की अगर हम बात करें तो बॉन्ड जो होते हैं वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होते हैं and debentures are generally short to medium term. याद रखिएगा जनरली, ये बहुत बड़ा कोई डिफरेंस नहीं है, पर आपको याद रखना है जनरली ऐसा होता है, ठीक है ना। अभी जो केस है सुब्रतो सहारा का जो केस है ये क्या है, ये केस यही है कि उन्होंने optionally fully convertible debenture launch कर दिए थे, ठीक है ना, Sahara India real estate corporation limited के नाम से, जिसको अभी सहारा कमोडिटी सर्विसेज कॉर्पोरेशन बोलते हैं, और एक थी उनकी Sahara housing investment corporation limited, ठीक है ना। 2008-9 के बीच में इन्होंने इशू किए और फिर सेबी की जो कुछ गाइडलाइंस थी, सेबी ने कहा कि भाई आपने हमारी आईसीडीआर यानी कि issue of capital and disclosure requirement जो है वो फुलफिल नहीं किए हैं। डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं किए का मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि देखो जब इशू होता है डिबेंचर तो उसके साथ उसके कुछ रिस्क अटैच्ड होते हैं, जैसे कल को मान लो कंपनी डूब जाए तो उसके क्या रिस्क हैं, क्या है, कैसे हैं। तो ये रिस्क सारी चीजें उन्होंने जिनसे पैसा उन्होंने रेस किया उसको नहीं बताया। तो सेबी का ये कहना था कि चूंकि आपने क्रेडिट लिया लोगों से बट उन लोगों को आपने एसोसिएटेड रिस्क नहीं डिस्क्लोज किया, आपने उनको ये डिस्क्लोजर नहीं किया, इसलिए आपने issue of capital and disclosure requirement का फॉलो नहीं किया है। दूसरा, चूंकि आपने ये फॉलो नहीं किया, इसका मतलब है कि ये फ्रॉडुलेंट और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस में आ गया, तो जो prohibition of fraudulent and unfair trade practice rules है उनका भी आपने वायलेशन किया है, ठीक है ना। तो इसके अलावा और क्या नहीं, उस, इसके अलावा और क्या उन्होंने फॉलो नहीं किया था, फॉलो ये नहीं किया था कि प्रोसेस उनको 10 दिन में कंप्लीट करनी थी, लेकिन उन्होंने 1 से 2 साल तक इस पूरे डिबेंचर वाली प्रोसेस को चालू रखा। फिर इसमें जब उन्होंने उनसे पूछा गया कि भाई सेबी आपको ऐसा बोल रही है, तो उन्होंने ये कह दिया कि सेबी तो रेगुलेटर ही नहीं है, हमें नहीं कर सकती, और सेबी चूंकि हमने प्राइवेटली ये पैसा किया है, इसलिए हम हम इसको दो साल तक कैरी ऑन किए। लेकिन इस पर भी सेबी ने कहा कि नहीं, मैं रेगुलेटर हूँ, मैं कर सकता हूँ, पहली चीज़ चेक। दूसरी चीज़, अगर आप प्राइवेट प्लेसमेंट कर रहे हैं तो आप मैक्सिमम पचास लोगों से इन्वेस्ट करवा सकते थे, बट आपने लगभग तेईस मिलियन लोगों से पैसा लिया उस समय। तो ये काफ़ी इरेगुलरिटीज थी जो की गई थी सहारा ग्रुप के द्वारा, और इसीलिए फिर 2013 में सेबी का एक अमेंडमेंट एक्ट भी आता है जिसके अंतर्गत पूरी ये सारी चीज़ें डिबेंचर से रिलेटेड जोड़ी गई। तो ये सारा मैटर था। ये होता है optionally fully convertible debenture issue. मैंने आपको डिफरेंस दोनों में बता दिया बॉन्ड एंड डिबेंचर का। और लास्ट है नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर। ये ऐसे डेट इंस्ट्रूमेंट्स है जिनको आप इक्विटी में कन्वर्ट नहीं कर सकते, इसमें आपको वही इंटरेस्ट मिलेगा, हायर रेट ऑफ रिटर्न इसमें ज़्यादा मिलता है क्योंकि आपके पास ऑप्शन नहीं होता इक्विटी में कन्वर्ट करने का, तो इसमें रिटर्न ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है ना। तो ये कुछ चीज़ें थी जो मुझे लगा, लगता है कि आपको जाननी चाहिए। I hope you got clarity. अच्छा टॉपिक था, आई होप आपको समझ में आया हो। That is it. Keep loving us, keep sharing us. Thank you, have a nice day.